दोस्तो सब्सक्राइब करें ये एक समनाने यूटूब चैनल को और लेटेस्ट टेकलों इस वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अपने मोबाइल पर इस बेल आइकन पर प्लिक करें आज के ये वीडियो में आपसे बात करने वाले हैं यूट डोंगल नापसे बात करने वाले हैं यूएंटि दोंगल के भारे में और यू मद्यम इन और यूएंटि परो डोंगल में दोनों में क्या track को बता हैप दो इसमें धेजFr उसके बाद चलिए पहले आपको दिखाते हैं सबसे पहले आप यहां पर देख रहे हैं कि यह UMT Dongle का only UMT Dongle का setup है तो यह सारी setup जो है आप हमारी website से डाउनलोड कर सकते हैं उसकी link आपको वीडियो पर दिसमें मिल जाएगा और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा भी कि UMT Pro Dongle में जो Avenger set है तो Avenger का total setup आप किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं और UMT Pro Dongle में किस तरह से यूज कर सकते हैं तो वीडियो को आप ध्यान से देखें तभी आपको समझ में आएगा तो चलिए दोस्तो हम Google Chrome को open करके और आपको दिखाते हैं कि किस तरह से Avenger का setup आपको डाउनलोड करना है किस तरह से आपको अपने computer में install करना है और उसका feature क्या है ठीक है तो दोस्तों से पहले आपको Google Chrome open कर लेना है यहाँ पर आपको लिखना है Avenger setup GSM form ठीक है तो आप यहाँ पर देख रहे हैं मैं उपर में type कर रहा हूँ Avenger setup GSM form ठीक है तो यह आपको simply Google Chrome में type कर देना है उसके बाद आपने जो keyboard में enter दबाना है आपको उसके बाद आपको link मिल जागा यहाँ पर देख सकते हैं कि Avenger box GSM ठीक है तो इस पर आपको पहले वाली link पर आपको किलिक करने के बाद आप GSM form की site पर आ जाएंगे आप यहाँ पर आएंगे उसके बाद नीचे में आपको एक link मिल जाएगा तो यहाँ पर आपको एक link मिल रहा है तो इस link पर आपको किलिक करना है तो इस link पर आप किलिक करेंगे तो इस link पर किलिक करने के बाद क्या होगा कि इसमें आपको setup नहीं मिलेगा इसमें only आपको जो यहाँ पर एवेंजर का जो यह है support access ठीक है एवेंजर यह आपको डाउनलोड करना सबसे पहले इसे आप गर आप डाउनलोड कर लेंगे तो इसे डाउनलोड करने के बाद इसे आपको अपने computer में जो है इसे open करना है यानि इंस्टोल करना है चली पहले हम इसे download होने देते हैं उसको आपको बदाते है किस त कर दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि सपोर्ट एक्सेस एवेंजर जो है डाउनलोड हो चुका है हमारे डाउनलोड में उसके बात यहां पर क्या करना होगा आपको कि इस सपोर्ट एक्सेस एवेंजर को आपको जो है एक्स्रेक करना होगा उसके बाद कुछी इस तरह का अपको दिखाई देगा उसके इसे डायरेटली आपको ओपें करना है अपने कम्पेटर में उपने करेंगे उसके बाद आपके पूरो डोंगल लगावा होना अगर आपके पास योई अम्सीचा करेगा थे तो इसमें आपके पास है तो तो मैं यहाँ अपने रहा है रहा है इसके बाते सीसओ को फूले इसपर अपको किलिक करना है और जैसे एक 552 अचाश् फिख यह और सपय ओंटमें करेंगा इस साइट पर आपको आपके फीडिए जो है Avenger, Box का setup आपको यहां पे मिल जाएगा तीज में जितनी भी setup है यह सारी setup आप डाउनलोड कर सकते हैं बारी-बारी से अपने computer में ठीक है जिस तरह आप यह एवंटी डॉंगल का setup डाउनलोड करते हैं Qualcomm का है, Mediatek का है, MTK का ठीक है उसी तरह से आप यहां पे सारी-सारी setup जो है SPT टूल जो है और Qualcomm टूल है MTK टूल है सारी-सारी जो है DK setup जो है में setup जो है यह सारी-सारी आप download कर सकते है ठीक है तो मैंने इससे पहले सही download कर रखा है आपको ज लेए मैं चल्य है यही एवंड यह से कंशल कर देते हैं इसी तरह से बारी-बारी से आपको डाउनलोड कर लेना है अपने computer में तो चलिए दोस्तों मैंने सभी सेटप को डाउनलोड कर लिया है आपको दिखाने के लिए मैंने डाउनलोड पे किलिक किया उसके बाद यहाँ पे कंप्रेसर पे यहाँ पे सारा सेटप जो है मेरा यहाँ पे डाउनलोड किया वाँ पहले से तो चलिए हम पहले आपको यहाँ कि UMT Dongle जो है UMT Dongle में Avenger Box को जो है एड कर दिया गया है यानि कि UMT Pro Dongle अगर आप लेते हैं तो उसमें आपको Avenger Box का Total Setup आपको यूज करने के लिए मिल जाएगा और मान के चले कर आप Only UMT Dongle लेते हैं तो इसमें आपको सिर्फ Only UMT Dongle का जो Setup है उसे ही आप यूज कर पाएंग बारी बारी से Total ठीक है उसके बाद चली हम इसे यहां पर फिनिस कर देते हैं फिनिस करने के बाद हम इस सेटप को जो है ओपन करके आपको दिखाते हैं यहां पर देख सकते हैं मेरे कंप्यूटर स्कीन पर यहां पर एवेंजर का Setup जो है इसका आइकन भी आ चुका है और यह अटोमेटिकली ओपन भी हो गया है इसमें आप यहां पर देख सकते हैं कि आप एक क्वैल कम तूल है बहुत सारी टूल है ठीक और दरसल यह जो सेटप है तो यह एवेंजर बॉक्स का Setup है यह एमटी डॉंगल का Setup नहीं है ठीक है यह एमटी प्रो डॉंगल का Setup नही यह है कि यह एमटी प्रो डॉंगल में Double Benefit है यह एमटी डॉंगल में Single आप यह एमटी प्रो डॉंगल का Setup यूज कर सकते हैं तो आपको मैं बता दू आपको छलिए हम यहाप सीव पोगराम आपको ओपन करके दिखाते हैं और एवेंजर सेटप का जो हमने जो इंस्ट्ल क करेकर ठीक है तो दोस्तों आप अगर आप यूएमटी प्रो डॉंगल लेते हैं तो इसमें आपको Double Benefit है आप यूएमटी डॉंगल का भी सेटप यूज कर सकते हैं एवेंजर बॉक्स का सेटप भी आप यूज कर सकते हैं तो अभी मैंने आपको दिखाया एवेंजर बॉक आपके मैंने अभी डाउनलोड किया था एवेंजर बॉक्स का सेटप चलिए हम उस सेटप को फिर से इस कंपीटर में इंस्टॉल करते हैं इंस्टॉल करने के बाद फिर उसे मैं आपको ओपें करके दिखाता हूं तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं यह एवेंजर प्रो डोंगल में यह काम कर रहा है तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि UMT प्रो डोंगल और UMT डोंगल में दोनों में क्या फर्क है क्या अंतर है दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा और आपके इसी काम आदे वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शे स्क्राइब कर लें मिलते हैं मैं आपसे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाए